हमारा संघर्ष जीतेगा, ये मोदी का घमंड हारेगा और ये कृषि कानून रद्द करवाकर तभी हम लोग घर जाएंगे।
विज्ञापन में दिखाई जाने वाला हर तेल अब सिर पर बाल ले आता है क्या? तो ऐसे ही मोदी को प्रोजेक्ट कर रही है Godi Media, जो लगातार उनसे विकास पैदा करवाने का दावा कर रही है। भाई, जिसके घर में विकास नहीं हुआ वह देश में विकास नहीं कर सकता, वो देश में विकास नहीं कर सकता।
आप मानेंगे क्या प्रधानमंत्री की आज की अपील के kisan andolan जो है वो खत्म कर देना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले आईपीसी धारा 188 के तहत हमारे देश के आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर केस होना चाहिए और उनको 6 महीने तक जेल भेजना चाहिए। इसलिए कि लोकसभा में उन्होंने बिना मास्क लगाकर उन्होंने स्पीच दिया। कोरोना जैसी बीमारी को जिन्होंने मोदी जी अपना धंधा बना लिया था, उन्होंने इस कोरोना महामारी को फैलाने में योगदान दे रहे हैं, इसलिए उनको
नहीं नहीं नहीं, वो ठीक है, आपकी आपकी बात ठीक है, लेकिन यहाँ भी देखिए तमाम लोग मौजूद है, कितनी भीड़ है यहाँ।
सुनिए, हमारे लिए, हम सुनिए, ये हमारे लिए कोरोना है ही नहीं। और दूसरी बात, आपने कहा और आपने, आपने कहा, आपने कहा कि किसानों की बात माननी चाहिए, किसान घर चले जाए। तो आपको मोदी जी 75 दिन से कान में क्या घुस गया है कि किसान कह रहा है कि तीनों कृषि कानून रद्द करो और एमएसपी पर कानून बना दो, ये आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं सुनाई दे रहा है? मोदी जी, आपसे किसान सूरज और चांद नहीं मांग रहा है, आपसे यही अपनी मांग मांग रहा है, आपको देना पड़ेगा। इसलिए देना पड़ेगा कि यह कृषि कानून किसानों के गले में फांसी का फंदा है। अगर कृषि कानून देश में लग जाता है तो किसान अपने अपने खेतों में मर जाएगा। इसलिए किसान सोच रहा है खेतों में मरने से अच्छा है कि हम अपने हक और अधिकार के लिए बॉर्डर पर शहीद हो जाएंगे, लेकिन पीछे नहीं जाएंगे। तीसरी बात, ये जो कृषि कानून कह रहे हैं कि 1.5 साल तक हम स्टे कर देते हैं, ये जहर है मैम। मैं एक बात बता देना चाहता हूं, ये जहर है। जहर हमको आज पिलाओ या 1.5 साल की बाद पिलाओ, मृत्यु हमें हो जाएगी। इस
नहीं नहीं, डेढ़ साल तो रोकने के लिए प्रधानमंत्री ने कहा था, लेकिन आपको ये भरोसा था नहीं था कि हो सकता है डेढ़ साल बाद वो इसे रद्द भी कर दे या कुछ और सॉल्यूशन जो है इसके लिए निकाल दे।
एक और एक बात बता देता हूं मैडम, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री पे हमको भरोसा नहीं है। ये झूठा प्रधानमंत्री है और समय आएगा तो हम यहाँ पर लिख लेंगे हमारा प्रधानमंत्री झूठा है। इसलिए है कि जो बात करता है ये किसानों की आय दोगुनी करेंगे, उस पर काला कानून थोप देता है। बोलता है किसानों की आय दोगुनी करेंगे, डीजल महंगा कर देता है, खेत में जनरेटर कैसे चलेगा? बिजली की आय 5 गुनी महंगी कर देती है, खेत में पानी कैसे जाएगा? जो व्यक्ति कहता है कि हर साल 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे, रोज, रोजगार खत्म कर देता है, उस पर हम भरोसा कैसे कर सकते हैं मैम? इसलिए किसानों की मांग पूरी होनी चाहिए। और एक और बात कह देते हैं, जब सीता जी को रावण ने अपहरण किया था तो और क्या बोलता था कि हम सीता जी को नहीं छोड़ेंगे। जब देश हमारा गुलाम था तो अंग्रेज भी बोलते थे कि इस देश से हम नहीं जाएंगे। उसी तरीके से यह मोदी सरकार घमंड में चूर कर रही है कि कृषि कानून रद्द नहीं करेंगे। बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए आप। जिस तरह से रावण ने सीता जी को छोड़ा, कि हमारे देश से अंग्रेज भागे, उसी तरीके से ये मोदी सरकार किसानों के बीच में घुटने टेकेगी और कहेगी किसान भाइयों हमें माफ कर दो, ये कृषि कानून रद्द कर रहे हैं। अब थोड़ा सा इंतजार कीजिए। एक बिहार में कहावत है कि चोर को पुलिस ने पकड़ कर थाने में लेकर आया, तो चोर से पूछा पुलिस ने दस प्याज खाओगे या दस जूता? तो चोर ने कहा कि हम दस प्याज खाएंगे। प्याज खाने लगा तो तीता लगने लगा, बोला प्याज नहीं खाएंगे जूता खाएंगे। तो क्या हुआ, प्याज भी खाया जूता भी खाया। वही प्रधानमंत्री के साथ होगा, प्याज भी खाएगा जूता भी हार खाएगा और, और ये तो एक सेकंड आखिरी, और जूता भी खाएंगे प्याज भी खाएंगे, ये कृषि कानून रद्द भी होगा और ये सरकार को भी गिराएंगे। ये सीधे सीधे मोदी सरकार को चेतावनी है और हमारा संघर्ष जीतेगा, ये मोदी का घमंड हारेगा और ये कृषि कानून रद्द करवाकर तभी हम लोग घर जाएंगे।
चलिए तार्किक, मैं आपको पहले तो तर्कसंगत बता दूं कि अभी अभिभाषण कई लोगों ने सुने, मन की आवाज़ तो हम बहुत समय से सुनते आ रहे हैं, खैर पक चुके हैं वो मन की बातों में। लेकिन देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि इस बिल को समझना होगा, ये बिल राज्य सरकार के द्वारा लाया जाना था, ना कि केंद्र सरकार के द्वारा। तो सबसे बड़ी इसकी अंदर खामी ये है कि ये गैर संवैधानिक है, ये गैर संवैधानिक है बिल। तो बिल को गैर संवैधानिक होने पर पर क्या करें, मोदी जी को आदत है संविधान के साथ खिलवाड़ करने की। उन्होंने नोटबंदी के टाइम भी किया था, जिसकी घोषणा गवर्नर को करनी थी उसकी घोषणा मोदी जी करते हैं, तो उन्हें आदत पड़ चुकी है, पर हमें आदत नहीं है अब संविधान के साथ खिलवाड़ होने देने की। इसलिए मैं कहना चाहूंगा मोदी जी, इसमें काला यह भी है कि 1955 में कानून था कालाबाजारी के खिलाफ, जमाखोरी के खिलाफ, आपने उसको खुला छोड़ दिया, आपने कालाबाजारी को खुला कर दिया, मतलब तो ये काला कानूनी तो हुआ। इसको काला ना कहें तो क्या गोरा कहें? अरे जो चीज, जो चीज, जो चीज जहर हो उस जहर को आज ले लो या बाद में ले लो, जहर तो जहर ही रहेगा, जहर बदला नहीं जा सकता, जहर अमृत नहीं हो सकता। और फिर अब मजे ले लीजिए मोदी जी के। मोदी जी ने छह वर्ष में सत्तर बार रूप बदले हैं, और उस रूप बदलने पे मैं कहूंगा कि मोदी जी जब आप सेना में जाते हो तो क्या कहते हो, मैं सैनिक बनना चाहता था। फिर कहते हैं ढोल बजाते हैं तो क्या कहता थे, मैं ढोल वाला बनना चाहता था। अरे भाई मेरे, हम तो समझ गए थे उसी दिन जब आपने ऐसे ऐसे करा था, कहीं आप हिजड़ों की सभा में तो नहीं हो आए थे, हम समझ चुके थे। तो ये मोदी जी को हम समझ चुके हैं, मोदी जी कितने बहरूपी हैं और उनका काम कर रही है मेन स्ट्रीम मीडिया, जो लगातार उन्हें ऐसे प्रस्तुत कर रही है जैसे कि मोदी नहीं है तो विकास ही नहीं होगा। भाई एक बात बताइए जरा, विज्ञापन एजेंसी में दिखाई जाने वाली हर क्रीम गोरा कर देती है क्या? विज्ञापन में दिखाई जाने वाला हर तेल अब सिर पर बाल ले आता है क्या?
नहीं लाता।
तो ऐसे ही मोदी को प्रोजेक्ट कर रही है Godi Media, जो लगातार उनसे विकास पैदा करवाने का दावा कर रही है। भाई जिसके घर में विकास नहीं हुआ वह देश में विकास नहीं कर सकता, वो देश में विकास नहीं कर सकता।
देखिए अभी बात हुई कृषि मंत्री जी जो कहते हैं इसमें काला क्या है, अगर काला उसमें नहीं होता तो आर्टिकल 11 के तहत आप उस समय जब पूरे देश में कोरोना लॉकडाउन था उस वक्त आपको इस कानून को लाने की क्या जरूरत थी? आपको उस समय कानून लाना चाहिए था जब संसद सत्र चल रहा होता और राज्यसभा सत्र चल रहा होता।
अरे आज मोदी जी बात करते हैं राज्यसभा में बैठ के कि एमएसपी थी, एमएसपी है, एमएसपी रहेगी। अरे हम पचहत्तर दिनों से मांग क्या कर रहे हैं कि आप जो वो तीनों कानून लाए थे वो तीनों कानून वापस ले लीजिए और एमएसपी पे गारंटेड कानून बना दीजिए। अरे मौजूदा स्थिति ये है कि दस रुपए किलो गेहूं बेचना पड़ता है वही, लेकिन बीस रुपए किलो हमें नमक खरीदना पड़ता है। अरे बाबा कामदेव की कंपनी जो सलवार पहन के 2012 में भागे थे, ये किसान उनकी सलवार को पकड़ के और फाड़ने का काम करेगा। बाबा रामदेव आज पांच हजार करोड़ की कंपनी कैसे हो गई? अगर ये लोग इनके बड़े-बड़े उद्योगपतियों के जैसे अडानी, अंबानी, अमेजोन, पतंजलि, इन सब के अगर ये कंपनी जो कानून है, ये कानून लाए हैं सिर्फ इनके लिए है, गरीबों के लिए ये कानून नहीं है। गरीब आज रोड पे बैठा हुआ है। अरे कुछ गरीबों के पास तो खेती नहीं है जो सौ रुपये रोज मजदूरी करते हैं, आखिर वो जब ये कानून लागू हो जाएगा तो सौ रुपये किलो कौन अनाज खरीदेगा? अरे ये गरीब शोषित होंगे। ये सरकार शोषण करना चाह रही है, सिर्फ और सिर्फ उद्योगपतियों की सरकार है। और इस गवर्नमेंट को अपने अहंकार को तोड़ना पड़ेगा। जिसके घर ना घर हो ना लुगाई हो, सत्तर साल की जनता की कमाई वो सिर्फ सात साल में कुड़ाई हो। ऐसी सरकार, ऐसे कायर का अगर आप नाम बताइएगा तो उसको पंद्रह लाख इनाम दिया जाएगा, पंद्रह लाख इनाम दिया जाएगा। क्योंकि यही नरेंद्र मोदी सरकार कही थी कि आपके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आएंगे, और ये सरकार केवल झुनझुना बजाई है और कुछ नहीं दिया है जनता को इस सरकार ने।
तो देखिए, ये थे हमारे साथ तमाम किसान जिन्होंने साफ तौर पर कह दिया है कि उनकी मांगे जब तक पूरी नहीं होंगी और कि-, किसान जो प्रधानमंत्री मोदी जब तक ये तीनों कृषि कानूनों को वापस नहीं लेंगे वो यहीं पर डटे रहेंगे और दो अक्टूबर ही नहीं उससे आगे तक ये आंदोलन जो है वो चलता रहेगा।